ह Bend,... दोस्तों, आइसे बात करेंगे Sizzilon Energy के बारे में और depawan में गहरे आए 5 साल में 2900% का रिटन दिया है , और एक साल की बात करें तो खरीन इस परें तो 34 % के समझन पॉजिटिव रिटन दिया है 6 मन्त की बात करें 33 % रिटन μाधिी ए 22 % mo 정мен количество य impressed नेगेटी में 6.55 परसेंट और मैक्जिमम अगर रिटन देगें तो अभी भी शेयर अपने ओल्टाइम हाई से 54.16 परसेंट के संथिंग डाउन है बड़ी ख़बर निकल के सामने यह आ रही है कि भई सुजलों टाटा पावर एडा गोवर्मेंट्स बिग मूंडरा अटेंशन आफ दीज स्टॉक चेयर अब गोवर्मेंट का इनके ओपर क्यों अटेंशन है तो जैसे कि आप हैडलाइन से जान गया होंगे दोस्तों क्योंकि यह जो शेयर है सुजलों टाटा पावर एडा यह र पोटल 211 GbW हो चुका है अभी तक और अभी तो मतलब 6 साल पेंडिंग है तो हमें लगता है कि दोस्तों बहुत जल्दी 2030 तक 500 GbW बहुत जल्दी आ जाएगा फोकस on the renewable energy sector has been increased recently with the government taking several steps to support its growth listing company in the sector has provided good multivagorator and the government's new proposal to form a task forced to achieving a 500 GbW renewable energy capacity अभी इसमें भी ठीक है जो मिनिस्ट्र है renewable energy वो भी कह रही है कि हम इन मतलब continuously प्रियास कर रहे है और he said जो मिनिस्टर का है मिनिस्टर ने काया है he said the country has already achieved 212 GbW energy capacity from the clean fuel sources and it is on the track exceeds the 2013 target the minister spoke the important concern collaboration report among the all stakeholders to outcome, overcome challenges and accelerate progress the renewable sectors तो भाया यह मिनलब कह सकते हैं exiting target में चल रहे है मिनलब टारगेट 2030 तक 500 GbW का है लेकिन हो सकता है कि यह 700 यह 1000 GbW हो जाए डबल भी हो जाए क्योंकि जो कंपनिया है एन एच्पी सी इडा एनोप्स विंड जैस डबलू और ये सब कंपनिया काफी अच्छी तरीके से कामपाज कर रही है और काफी अच्छा रिटन अभी तक बनाके भी दिया है और energy वी जनेरेट करके दिए तो सुजलोन फीचर में काफी अच्छा रिटन दे सकता है क्योंकि गौवर्मेंट एजिक अपनियों को काफी प्रमोट कर रही है और अच्छी बात है गर हम रेनेवल सेक्टर से एनरजी डवलॉप पैदा कर रहे है तो बहुत अच्छी बात है रेजिल्टी भी काफी शान अंटरपाइज वल्यू 77,790.61 करोड है नंबर ओप शेर की बात करें 1,364.67 करोड है पी कंपनी का 255.08 करोड है प्राइस टो बुक वल्यू 19.94 है पेस वेल्यू टू है डिविडेन जिरू पसंट है बुक वल्यू 2.85 है कैस कंपनी के पास में 263.13 करोड है डेट की बात कर अच्छा डेट कम कर दिया है प्रोमोटर रूटिंग 13.25 है बट FII भी अच्छा से इन्वेस्टेट है अनिंग पर सेर 0.22 है सेल्स ग्रोथ 7.51 है प्रॉफेट गोथ नेगेटी में 95.68 है रिटन ऑन एक्विटी 3.74 है रिटन ऑन केपिटल एमप्लोई 7.98 परसेंट है दोस् पर्मोटर 13.25 डिया 9.91 है तो FII एच्छे से इन्वेस्टेट है अगर क्वाटरली रेजल्ट की बात करें तो जहां सेप्टमबर 2023 में नेट सेल्स 763.87 करोड था महीं एकदम डबल के लगबग हो गया है 1412.14 करोड टोटल एक्स्पेंडिचर की बात करें तो 732.03 करोड था महीं बढ़कर 1349.89 करोड हो गया ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें 31.84 करोड से बढ़कर 62.25 करोड हो गया है तो कमपनी दोस्तों काफी अच्छा परपॉर्मेंस कर रही है और देखो आप एंड डाउन तो मतलब पार्ट है बट इस जन्नी में जैसे यहां पर भी गरीब 54 रुपे दिया तो महां से गरेगे 34 रुपे ओपिस है तो तो यहां पर अभी 86 रुपे से 56 रुपे आगया तो कोई बात नहीं है बट एक बड़ा ब्रेक आउट हमें देखने को मिल सकत आगया तो दोस्तों आपको अच्छे लगी होगी अच्छे लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल बगर आप पहले अगले वीडियो में तब तक बाबाइटी केर जेहें जेवारत थेंग